नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक वंदन करता हूं। दोस्तों, भारतीय शतरंज टीम ने इतिहास रच दिया है। भारत की दोनों टीमें, पुरुष टीम और महिला टीम ने जो है पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड में स्वर्ण पदक हासिल किया है और ऐसा करने वाला भारत रूस और चीन के बाद दूसरा देश बन गया है। साथ ही साथ भारत संयुक्त विजेता भी बना है लगातार दूसरी बार। इसके पिछले ओलंपियाड में भी भारत संयुक्त तौर पर जो है बेस्ट टीम था, इस बार भी उसने ये कारनामा किया है और रूस के बाद ऐसा करने वाला भारत दूसरा देश है। बहुत ही एक खूबसूरत दिन रहा आज। अगर आप देखें तो भारतीय पुरुष टीम को आप सभी जानते हैं कि सिर्फ जीतने के लिए ड्रॉ इनफ था, लेकिन भारतीय टीम ने स्लोवेनिया को साढ़े तीन आधे के अंतर से हराया। गुकेश जीते, Praggnanandhaa जीते, अर्जुन जीते, विदित ने बहुत ट्राई किया, वो मैच ड्रॉ रहा। और यहाँ पर गुकेश को इंडिविजुअल गोल्ड मेडल मिल रहा है, अर्जुन को इंडिविजुअल गोल्ड मेडल मिल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है वुमेन्स टीम की बात करें तो वहाँ पर भी भारत ने उम्मीद थी कि भारत जीतेगा, कजाकिस्तान का पता नहीं क्या होगा, लेकिन कजाकिस्तान यूएसए का ड्रॉ हुआ, पर उससे पहले ही भारत ने आर्मेनिया सॉरी अजरबैजान को साढ़े तीन आधे से हरा दिया। हरिका एकदम टाइम पे जो है फॉर्म में आई, उन्होंने जीत दर्ज की। वैशाली का गेम ड्रॉ रहा, दिव्या एक बार फिर जीती, वन्तिका ने भी कमाल की वापसी की और जीती। एक तरफा जीत जो है वो आज दर्ज की और भारत ने दोनों दोनों ग्रुप में गोल्ड मेडल भी जो जीते, इंडिविजुअल इंडिविजुअल भी मेडल जीते यहाँ पर भी। दिव्या और वन्तिका को इंडिविजुअल मेडल मिले। इसके अलावा गुकेश वर्ल्ड रैंकिंग में पांचवें स्थान पे तो हैं, उनकी लाइव रेटिंग 2795 हो गई है, 2800 के बिल्कुल करीब खड़े हुए हैं। अर्जुन और दो कदम आगे, लाइव रेटिंग में 2797 पहुंच गए हैं और करुआना को चौथे नंबर पर खसका दिया है और नंबर तीन बन गए हैं वर्ल्ड के। तो कमाल के ये पूरे प्रदर्शन जो है वो भारतीय टीम के रहे हैं यहाँ पर। और अब हम यहाँ पर जो है एक ख़ास चीज़ आपके सामने लेकर के आए हैं, आज का हमारा विश्लेषण। तो क्योंकि मुझे लगा कि आज ही रिकेप बना देता हूँ मैं, क्योंकि कल पता नहीं टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, क्या कुछ हुआ एक फास्ट समरी करेंगे, देखेंगे कि क्या कुछ हुआ एक एक करके सारे के सारे बोर्ड्स पे। तो बात करते हैं गुकेश की। गुकेश थे, सामने थे फेडोसीव। फेडोसीव जिन्होंने कार्लसन को हराया था और पिछला मैच जो है एक मैच शुरू हुआ फर्स्ट राउंड डिंग लीरेन से ड्रॉ किया था, पिछला मैच भी I think लिम से ड्रॉ किया था। काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं पूरे टूर्नामेंट में। ये पोजीशन थी ब्लैक पीसेस से गुकेश खेल रहे थे और यहाँ पर गुकेश ने ए फोर पुश किया इस नाइट को पीछे धक्का देने के लिए। ओके, यहाँ पर बेस्ट मूव जो था बोर्ड पर वो था जी फोर और बिशप ई फोर, इस तरह से गेम चलता, बट इन्होंने डायरेक्ट नाइट डी टू खेला। और इसके बाद गुकेश खेलते हैं इमीडिएटली एच फाइव और क्वीन साइड से जगह बनाना चालू कर देते हैं। एक ही एक तो गुकेश की समझ इतनी कमाल की है कि कौन सा पीस कहाँ से खेलेगा, कहाँ से बेहतर रहेगा। ये जो उनकी अंडरस्टैंडिंग अब डेवलप हो रही है, ये कई मायनों में वर्ल्ड के वर्ल्ड का बेस्ट प्लेयर उनको बना ही रही है ऑटोमेटिकली।
ओके, यहाँ पर उनके अपोनेंट ने खेला बिशप जी थ्री, गुकेश खेलते हैं बिशप ई सेवन, रुक आता है यहाँ पर C three, so king F seven. और ये जो सेंटर पर टेंशन था ये गुकेश की सबसे बड़ी ताकत है। आप देखिए कि इसके इस मामले में करवाना भी फेल हो गए थे उनके सामने। अब यहाँ पर गुकेश के पास दो बिशप थे और ये वो जानते थे कि जब भी ये सेंटर अच्छे से ओपन हुआ उसका फ़ायदा गुकेश को होगा। मैच में एक ऐसा खतरनाक पोजीशन आया, आप देखेंगे रुक एच सी एट यहाँ पर एक्सचेंज हुआ और गुकेश यहाँ पर जैसे ही उन्होंने यहाँ पर डी सी फाइव मारा, गुकेश ने पॉन वापस नहीं मारा, उन्होंने खेला ई फाइव, अपोनेंट के बिशप को बंद किया और अपने बिशप के लिए तैयारियां उन्होंने शुरू कर दी। यहाँ पर खेला C into D five, C into D five और पॉन सी सिक्स। यहाँ पर शायद फेडोसीव अपनी तरफ से बेस्ट ट्राई कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे देखिए गुकेश का ये बिशप शानदार हो गया था और ये बिशप भी शानदार हो गया था, सिर्फ इस पॉन का थोड़ा सा टेंशन था। लेकिन क्या हुआ, गुकेश खेलते हैं knight B six, A three आता है and now rook A five, idea rook B seven और यहाँ पे प्रेशर डालना। उन्होंने खेला नाइट ई वन और गुकेश खेलते हैं रुक बी फाइव। अब वो आते हैं नाइट यहाँ पर Fedoseev knight D three, but बहुत ही आप देखिए पीसेस फंसे हुए हैं, ज़्यादा कुछ हिलने डुलने की जगह यहाँ पर गुकेश दे ही नहीं रहे थे उनको। एंड then finally गुकेश की तरफ से आया डी फोर और इसके बाद तो फेडोसीव की हालत जो है वो लगातार ख़राब होती चली गई। Pawn into pawn, pawn into pawn, उन्होंने खेला रुक थ्री सी टू, तो यहाँ पर गुकेश ने खेला ब्रिलियंट मूव रुक ई एट। अब बिशप हटके जो है वो चेक आ रहा है तो और ये फिर ये मर जाएगा आपका नाइट, तो उनको खेलना पड़ा नाइट एफ थ्री। अच्छा, यहाँ पे एक ट्रैप था कि बिशप बी फोर अगर यहाँ पे खेलते हैं तो फिर यहाँ पर जो है not here exactly I think, हाँ सॉरी यहाँ पर रुक, रुक पहले खेला बी थ्री। अब जैसे ही यहाँ पर जो है नाइट इन्होंने खेला एफ ई वन खेला पड़ा, अगर यहाँ पर रुक डी टू खेलते तो बिशप बी फोर शायद ट्रैप था जो हम लोग देख रहे थे, हाँ, और फिर नाइट जो है वो ई फाइव पे आके चेक दे रहा है और ये नुकसान होता है। खैर मैच में क्या हुआ, गुकेश ऑलरेडी सब देख चुके थे, उससे पहले उनके अपोनेंट ने नाइट एफ ई वन खेल दिया। गुकेश ने काफ़ी सोचा और फिर खेला बिशप बी फोर। अब देखिए किंग को चेक था, किंग को जाना पड़ा F one, knight in bishop into E one, knight into E one, रुक से मारेंगे तो ज़्यादा पीछे चले जाएंगे, तो उन्होंने पड़ा नाइट यहाँ पर E one, bishop C two से उनका जा एक्सचेंज चला गया। यहाँ पर गुकेश ने खेला D three, knight E three. इसके बाद गुकेश विनिंग ही थे, जस्ट मैटर ऑफ टेक्निक। धीरे धीरे उन्होंने बी टू मारा और ये सी वाले पॉन को स्टॉप किया, फिर जा करके उन्होंने ए टू वाला पॉन भी मार लिया। थोड़ी देर बाद दोनों पॉन जो है वो आगे बढ़ने लगे यहाँ पर, और एक पोजीशन ऐसा आया लास्ट में जहाँ पर फाइनली गुकेश ने अपना यहाँ पर नाइट भी एक्टिवेट कर लिया और ये सी सेवन वाला पॉन मार लिया। उसके बाद ये पोजीशन आया जहाँ पर अपोनेंट को फाइनली जो है यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया उन्होंने, क्योंकि ज़्यादा कुछ गेम में बचा नहीं हुआ था। सो, बेहतरीन जीत गुकेश की, लाइव रेटिंग 2795। क्या खेले कमाल, 10 राउंड खेले, टोटल 9 पॉइंट बनाए। उसके बाद Praggnanandhaa, ये ज़बरदस्त जीत थी। Praggnanandhaa आज चाह रहे थे कि वो जीते, पूरी ताकत लगा रहे थे आज, और ये पोजीशन थी जहाँ पे पोजीशन इक्वल थी, वो अपोनेंट को परेशान कर रहे थे क्योंकि उनके पास एक एक्स्ट्रा पॉन था और Praggnanandhaa इस तरह की पोजीशन में कार्लसन को भी घुमा चुके हैं, हम सब जानते हैं। और ये जो पॉन है ये मर, जब भी मरेगा Praggnanandhaa जीत जाएंगे, वो जानते थे। और यहाँ पर उनके अपोनेंट ने ब्लंडर कर दी, उनके अपोनेंट ने खेल दिया किंग एफ एट। क्या हुआ इससे, गुकेश ने यहाँ पर, सॉरी Praggnanandhaa ने यहाँ पर बिशप खेल दिया ई सिक्स पे और ये पॉन बचाना लगभग इम्पॉसिबल हो गया। थोड़ी देर में वो पॉन भी मर गया और उसके बाद उनके अपोनेंट ने कोशिश की एक पास्ट पॉन निकालने की, बट that वो भी काम नहीं कर रहा था क्योंकि रुक से चेक आया और वो पॉन भी मर ही गया, सपोर्ट पे भी नहीं मिला उसको। तो यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया उनके अपोनेंट ने। तीन पॉन अप थे यहाँ पर Praggnanandhaa, तो कमाल की जीत उनकी भी। Arjun the magic man, world number three now. ये पोजीशन था, स्कैंडिनेवियन खेला उन्होंने ओपनिंग में और ये पोजीशन में जस्ट देखिए एक सिंपल सा एंड गेम लेकर के आ गए, जहाँ पर उनके अपोनेंट के पास एक आइसोलेटेड पॉन है, I Q P है, उस पर उन्होंने अटैक किया, धीरे धीरे घुमाया, अपोनेंट को प्रेशर में डाला और ज़्यादा कुछ इससे पहले अपोनेंट करते थोड़ी देर में जो है यहाँ पर अल्टीमेटली उन्होंने यहाँ पर पॉन, थोड़ी देर में मेहनत लगी, पॉन मार लिया। और उसके बाद जो एंड गेम आया वो बहुत इंटरेस्टिंग था। अपोनेंट ने एक रुक एक्सचेंज कर दिया, अपोनेंट के पास ये पॉन अपोनेंट ने मारा यहाँ पर ए बी सिक्स पे जाके, उनके पास दो कनेक्टेड पॉन थे, यहाँ पर चार कनेक्टेड पॉन थे, तो क्या होना था। अर्जुन का कमाल का प्रॉपर एंड गेम, कोई मौका अपोनेंट को दिया ही नहीं, धीरे धीरे अपने पॉन बढ़ते चले गए और यहाँ पे उनके अपोनेंट को फाइनली रिज़ाइन करना पड़ गया क्योंकि इस गेम के बाद उनका जो है यहाँ पर रुख ही मर गया था एक्चुअली में, और एक्चुअली में मेठी हो रही थी, यहाँ पे मेठी हो गई थी एक्चुअली में, हाँ। तो अर्जुन कमाल खेले। उसके बाद बारी आती है विदित गुजराती की। विदित ने बहुत ताकत लगाई, आ, अच्छा खेले बहुत, लेकिन ये पोजीशन था यहाँ पे थोड़ा सा ट्राई किया उन्होंने एक आध पॉन यहाँ से मार के पास्ट पॉन निकाल के, लेकिन लास्ट पोजीशन ऐसा आया कि कुछ नहीं आप कर सकते थे और यहाँ पे ड्रॉ लेना पड़ा। तो पर विदित ने शानदार शतरंज खेली, सत्ताईस सौ चालीस के आसपास का उन्होंने परफॉर्मेंस किया। मेडल से चूक गए, ब्रॉन्ज मेडल से, अगर ये जीत जाते तो इवन गोल्ड मेडल भी जीत जाते फोर्थ बोर्ड पे, बट टीम का गोल्ड तो विदित ने जीता ही, तो वो अपने आप में बहुत बहुत बड़ी बात है। वुमेन सेक्शन में आज दिन था वापसी का और भारत की हरिका द्रोणावली आज बहुत बेहतरीन खेल खेला हरिका ने यहाँ आज के गेम में और दिखाया कि वो भारत की नंबर वन शीर्ष प्लेयर थी इस टूर्नामेंट में और वाकई ताकत दिखाई। ये पोजीशन थी जहाँ पर आप देख सकते हो ये इस तरह का पोजीशन आया जहाँ पर क्लियर लग रहा था कि मैच ड्रॉ हो सकता है, लेकिन हरिका को पता था कि ये डबल तो पॉन होने की वजह से एंड गेम हरिका हमेशा से अच्छा खेलती आई हैं और हरिका ने वही ताकत जो है इस गेम में भी दिखाई। अपोनेंट के ऊपर दबाव बनाया, अपने किंग को इम्प्रूव किया और अपोनेंट ज़्यादा जो रैंक छोड़ नहीं पा रहा था सिक्स्थ रैंक, इसका फ़ायदा उठाया, अपने पॉन्स को किंग को इम्प्रूव करती रही और थोड़ी देर बाद घुमा फिरा के उन्होंने पॉन मारना चालू किए। और बाद में एक स्थिति ये आई कि हरिका के पास जो है इतने पॉन थे बोर्ड पर, दो पॉन और अपोनेंट कट ऑफ था यहाँ पर और उनका पास्ट पॉन जो है ऑलरेडी आगे बढ़ना शुरू हो गया, रिज़ाइन करना पड़ा। उनके सामने थी गुनय मोमजादा, चौबीस सौ तैंतीस, अजरबैजान की टॉप प्लेयर, लेकिन हरिका इस मैच में ज़बरदस्त खेली और उन्होंने अपने पिछले प्रदर्शनों को पीछे छोड़ दिया जो कि ख़राब जा रहा था। फाइनल राउंड में जो उन टीम को ज़रूरत थी उन्होंने डिलीवर किया। वैशाली का मैच ड्रॉ रहा। आ, ये पोजीशन थी वैशाली के पास, अंत में एक एक्स्ट्रा पॉन था लेकिन अपोजिट कलर बिशप होने की वजह से विन करना पॉसिबल नहीं था और वैसे भी टीम जीत चुकी थी, आ, बाकी तीनों खिलाड़ी जीत चुके थे, तो उन्होंने ड्रॉ लिया और साढ़े तीन आधे से भारत जीता। Divya Deshmukh the star performer of this olympiad, मतलब इनसे बेहतर कोई नहीं खेला वुमेन में। क्या कमाल का प्रदर्शन किया यहाँ पर दिव्या ने और लगभग 2600 का प्रदर्शन करते हुए उन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता इंडिविजुअल। आखिरी राउंड था, यहाँ पर आप देखिए सामने थी two three nine five W G M, यहाँ पर गोवहार, और बिल्कुल यहाँ पर आप देखिए कि ये पोजीशन थी जहाँ पर आप देख सकते हो कि स्पेस जो है ऑलरेडी गेन करना शुरू कर दिया था, बिशप उनके पास था और ये पोजीशन आती है जब उन्होंने खेला बी फाइव। अपोनेंट ने जैसे ही सी फाइव खेला, क्लियर हो गया कि अपोनेंट ने जो है पूरी तरह से पोजीशन को क्लोज कर दिया और अब सेंटर से कुछ ना कुछ होगा। यहाँ पर दिव्या ने खेला रुक ए वन, रुक ए फाइव आते हैं तो एक्सचेंज किया और उसके बाद उन्होंने खेला ई फाइव, बी सेवन मरना शुरू हो गया और ये पान पास्ट पॉन बन गया। और ये पोजीशन आई जहाँ पर उनके अपोनेंट ने खेला क्वीन सी थ्री, शायद रुक बी एट खेल सकती थी। यहाँ पर दिव्या ने खेला queen F three, pawn exchange हुआ, उन्होंने मारा क्वीन इंटू यहाँ पर, और नाइट के पास दिक्कत ये थी कि नाइट कहाँ पे जाए, और आप अगर रुक ई एट जैसा ऐसा कुछ खेलते हैं तो क्वीन सी सेवन के बाद गेम ख़त्म हो जाएगा। तो उन्होंने काफ़ी सोचने के बाद ये पॉन मार दिया और अपना नाइट दे दिया और कुछ पास पॉन निकालने की कोशिश की, बट दिव्या ने इसको भी न्यूट्रलाइज कर दिया और थोड़ी देर चला गेम। दिव्या यहाँ पर पीस अप थी, सारे पॉन मरते चले गए और यहाँ पर तो लास्ट में एक ऐसा पोजीशन आया जहाँ पर अपोनेंट के पास पॉन उसका पहुँच गया था सेकंड रैंक में, बट वो मरना तय था क्योंकि आप उसको बचा नहीं पाएंगे। आप यहाँ रुक से पीछे लगाते भी तो रुक डी वन और उसके बाद किंग से आके जो है वो पॉन सपोर्ट से मर जाता है, तो यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया उनके अपोनेंट ने। वन्तिका अग्रवाल इस पोजीशन पे थी और लग रहा था कि मुश्किल में चल रही हैं। थोड़ी देर पहले ही एक्चुअली मैं मुश्किल में चल रही थी। टाइम वंतिका के पास हमेशा के जैसे चौंतीस सेकंड था, छः चालें चलनी थी और यहाँ पर जैसे ही वंतिका ने नाइट एफ सिक्स खेला, उनके अपोनेंट ने क्वीन एच फोर खेल के ब्लंडर कर दी। वंतिका ने इस बात को तुरंत भापा क्योंकि ई फोर पे सपोर्ट जो है उनका गड़बड़ हो चुका था। वंतिका के ने खेल दिया जी फाइव और किंग को जाना पड़ा जी थ्री, फिर आया knight E four, rook F seven sacrifice मारा उनके अपोनेंट ने, पर इसकी ज़रूरत थी नहीं, गेम ऑलरेडी जा चुका था। थोड़ी देर में वंतिका जो है रुक अप थी, फिर उनके पास चालीस चालें हो गई, उन्होंने अपना आराम से सोचा इस पोजीशन के बाद थोड़ा टाइम लिया और बढ़िया फिनिश किया। यहाँ पर यहाँ पर उन्होंने अपना क्वीन दिया, ये सबसे बेहतरीन उनका कैलकुलेशन था ये इस पोजीशन पे। Knight G five, queen G five, queen G five और अपना क्वीन दे दिया और डबल रुक और नाइट के साथ जो है बढ़िया फिनिश किया लास्ट में। लास्ट में ये पोजीशन आया जहाँ पर उन्होंने यहाँ पे रिज़ाइन करना पड़ा क्योंकि चेकमेट जो है वो आ रहा था यहाँ पर और या तो क्वीन मर जाता है, पोजीशन बहुत ख़राब हो गई थी, तो अपोनेंट ने यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया। तो दोस्तों ये था ओवरऑल दोनों जो हमारी टीमें थी इनके मुकाबलों का रिकैप। बहुत मज़ा आया, ग्यारहवां राउंड था, इसके साथ ही ओलंपियाड होता है समाप्त। अभी भी ओलंपियाड के बहुत सारे वीडियो गेम वीडियोस जो हैं वो आ रहे हैं हमारे पास डाटाबेस में, तो अगले 10-15 दिन आपको बहुत सारे वीडियोस जो है देखने के लिए मिलेंगे मेरी कमेंट्री के साथ। ओलंपियाड में आपका साथ बहुत अच्छा रहा, आपको कैसा लगा अपने सुझाव ज़रूर दीजिए। हिंदी ChessBase India को आगे बढ़ाने के लिए हम और क्या कर सकते हैं, इसके सुझाव भी आप हमें दे सकते हैं। हमारा परिवार यूं ही आगे बढ़ता रहेगा। आने वाले कुछ महीनों में और शानदार टूर्नामेंट हैं, वर्ल्ड चैंपियनशिप भी आने वाली है, उसका भी रिकैप तो आपको हर राउंड का मिला ही करेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी। ऑलरेडी गुकेश ने कैंडिडेट जीता, भारत ने ओलंपियाड जीत लिया, डबल ओलंपियाड जीत लिया, और अब आने वाले समय में हम देखेंगे कि वर्ल्ड चैंपियनशिप भी मुझे लगता है कि गुकेश अब बहुत ही बेहतरीन अंदाज में जीतने जा रहे हैं। तो 2024 का साल जो है वो भारतीय शतरंज के लिए अब तक का सबसे बेहतरीन साल बन करके सामने आ चुका है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियोज़ आपको पसंद आए हैं। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh जैन। जय हिंद दोस्तों।